आज के इस वीडियो में हम कुछ English sentences सीखेंगे जो कि English movie से लिए गए हैं और English movie से इंग्लिश सीखने के एक फ़ायदा ये है कि हम नेचुरल वे में इंग्लिश सीख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। You don't have the guts to touch us. आप में हमें छूने की हिम्मत नहीं है। You don't have the guts to touch us. You should go outside. आपको बाहर चले जाना चाहिए। They might kill you. हो सकता है वो आपको मार दें या वो आपको मार सकते हैं। You should go outside. They might kill you. They can't stand against us. वो हमारे ख़िलाफ़ नहीं खड़े हो सकते या वो हमारे ख़िलाफ़ नहीं टिक सकते। They can't stand against us. वो हमारे ख़िलाफ़ नहीं टिक सकते। Why? Who do you think you are? क्यों? तुम खुद को आखिर समझते क्या हो? Why? Who do you think you are? क्यों? तुम आखिर खुद को क्या समझते हो? How dare you speak to me like that? तुम्हारी मुझसे ऐसे बात करने की हिम्मत कैसे हुई? How dare you speak to me like that? तुम्हारी मुझसे ऐसे बात करने की हिम्मत कैसे हुई? I must teach you a lesson. मैं तुम्हें ज़रूर सबक सिखाऊंगा। I must teach you a lesson. Spit out your anger. अपना गुस्सा थूक दो। Spit out your anger. अपना गुस्सा थूक दो। I would like to talk to you if you don't mind. अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं सिर्फ तुमसे बात करना चाहूँगा। I would like to talk to you. मैं सिर्फ तुमसे बात करना चाहूँगा। If you don't mind, अगर तुम्हें बुरा ना लगे, अगर तुम बुरा ना मानो। How dare he come here? उसकी यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई? How dare he come here? उसकी यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई? He just wants to talk to you. वो सिर्फ तुमसे बात करना चाहता है, यानी वो यहाँ सिर्फ तुमसे बात करने आया है। He just wants to talk to you. वो सिर्फ तुमसे बात करना चाहता है। Don't let him speak. उसे बोलने मत देना। Don't let him speak. उसे बोलने मत देना। I am not inferior to you either. मैं भी तुमसे कम नहीं हूँ। I am not inferior to you either. मैं भी तुमसे कम नहीं हूँ। You will also get what you deserve. तुम्हें भी वो मिलेगा जिसके तुम हकदार हो या जो तुम डिजर्व करते हो या जिसके तुम लायक हो। You will also get what you deserve. तुम्हें भी वो मिलेगा जिसके तुम लायक हो। We have no other options left. हमारे पास कोई और रास्ता नहीं बचा। We have no other options left. हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचा। I consider myself lucky. मैं तो खुद को खुशकिस्मत समझता हूँ। I consider myself lucky. मैं खुद को खुशकिस्मत समझता हूँ। I am scared of neither you nor your father. ना मैं तुमसे डरता हूँ ना ही तुम्हारे बाप से। I am scared of neither you nor your father. जब आप किसी को ये कहो कि ना मैं ये करता हूँ ना मैं वो करता हूँ, ना मैं तुमसे डरता हूँ ना तुम्हारे फादर से, ना मैं तुम्हें पसंद करता हूँ ना तुम्हारे फादर को, दोनों सेंटेंस में जब ना की बात हो तो नीदर और नॉर यूज़ करते हैं। I am scared of neither you, ना मैं तुमसे डरता हूँ, नॉर योर फादर, ना ही तुम्हारे बाप से। You can't deceive me with these words. तुम मुझे इन बातों से धोखा नहीं दे सकते। You can't deceive me with these words.
If you touch my son अगर तुमने मेरे बेटे को हाथ लगाया I swear I will kill you तो मैं कसम खाता हूँ, मैं तुम्हें मार डालूंगा। If you touch my son I swear I will kill you अगर तुमने मेरे बेटे को हाथ लगाया तो मैं कसम खाता हूँ तुम्हें मार दूंगा। We will not stop हम नहीं रुकेंगे। Even if there are casualties चाहे जितना ही जानी नुकसान क्यों ना हो जाए। कैजुअलिटीज़ मीन बहुत ज़्यादा जानी नुकसान होना, बहुत ज़्यादा लोग मारे जाना, जैसा जंग के मौके पर होता है। तो वो कह रहा है कि we will not stop हम नहीं रुकेंगे even if there are casualties चाहे जितना ही जानी नुकसान क्यों ना हो जाए। I can't let you save him मैं तुम्हें उसे नहीं बचाने दूंगा। I can't let you save him मैं तुम्हें उसे बचाने नहीं दे सकता। I can't let you save him तो ये कुछ सेंटेंसेस हैं जो कि English movie से लिए गए हैं। नीदर नॉर का यूज़ आ जाता है, या जैसे कि धोखे के लिए हम यूज़ करते हैं डिसीव को, या सिंपल मुझे हाथ मत लगाना, या उसे बोलने मत देना, या मैं तुमसे कमतर नहीं हूँ। इस तरह के सेंटेंसेस हम अपनी कॉन्वर्जेशन में बहुत यूज़ करते हैं। तो इन सेंटेंसेस को याद कर लीजिए और आज से इन्हें इंग्लिश में बोलिए। Keep staying with us thanks for watching.